बहुत सारे होलसेलर, बहुत सारे मैनिफैक्चरर, इंपोर्टर, एक्सपोर्टर, सब की भरमार मिलेगे। बायर को बेचकर सप्लायर से खरीबना शुरू करो। लोग पहले क्या करते। बिजनस में वही व्यक्ति काम्याब है जो अपने बायर और सप्लायर के बीच का विया पारी छोटा हो या बड़ा, काम करने का तरीका एक ही होता है। जब बात करते हैं लोग थमनेल क्लिक करेंगे वहां पर देखेंगे कि बिना पैसे के वैपार कैसे करें। और उनकी एक्सपेक्टेशन यह सच में ही होगी कि कुछ ऐसा बिजनस बता है जिसको बिना पैसे से किया जा सकता हूँ। लेकिन दुरबाग्यवश थमनेल पर क्लिक करने के बाद कई बार कॉंटेंट ऐसा मिलता है जहां पर वह रिलेवेंट नहीं होता। मैं सच में आपको बिजनस बताने वाला हूँ जो बिना पैसे क्या आप कर सकते हैं। एक बात करें तो उन प्रोडुक्स में से उन डेस्ट्री में जाना चाहते हैं तो सबसे पहला क्राम है इंडस्ट्री को देन्टिफाइ ना चाहते हैं। tools and machinery, equipment या consumer durable goods, electronics किसमें जाना चाते हैं पहले decide करें माली या अपने मन बना लिया कि मुझे electronics के बिजनस में जाना है अब electronics के बिजनस में जाने के लिए सबसे पहले काम करने के क्या क्या तरीके ये पता होना जरी है रिटेल आप कर सकते हैं इसके लिए रिटेल शोरूम चाहिए रिटेल आउटलेट चाहिए और बहुत बड़ा इंवेस्टमेंट लगता है या आप ऑनलाइन करना है इंपोर्ट करना है तो पहले इंपोर्ट करेंगे तो इसको एक्सपोर्ट करेंगे तो कहने का मतलब कहीं से भी देखे तो पैसा बहुत लगता है लेकिन सच में अगर आप बिजनस की स्ट्रेटेजी को समझ ले तो बिना पैसे के इन में से कोई भी काम किया जा सकता है आप मैं बताता हूं कैसे मान लीजिए आप electronic goods को wholesale में sell out करना चाहते हैं तो आपको पैसा लगा के industry set करके market में research करनी पड़ेगी कैसे बिकेगा और कौन सा product develop करना होगा इन सभी चीज़ों को side में रखते हैं सबसे पहले आपने decide किया मुझे electronics का business करना और वह भी बिना पैसे के करना है तो बिना पैसे के करने के लिए भी अगर आप पैसा लगा के भी करते तो आप क्या करते हैं as a manufacturer बहुत सारे raw material supplier को देखते हैं और उनसे प्राइज लेते हैं यही करते ना लेकिन आपको setup नहीं लगाना manufacturing का तो सबसे पहला काम आप क्या करें कि इंडिया मार्ट ट्रेड इंडिया एक्सपोर्टर इंडिया अलीबाबा यह वह प्लैटफोर्म है जहां पर बहुत सारे dealer पहले इरिस्टेड हैं बहुत सा के माधियम से करें इंडिया माट की साइट को लें ट्रेड इंडिया एक्सपोर्टर इंडिया अलीबाबा या गूगल के माधियम से आप पहले suppliers की लिस्ट बनाएं कि मैं electronic gadgets में माली जी वाच मैनेफेक्चरिंग डून वाच सेल करना चाहता हूं या कैमरा सेल करना चाहता ह मैं example वाच का लेता हूं तो वाच के कौन-कौन से manufacturer है उन सभी से quotation मंगाए as a company मैं as a company भी यही काम करता हूं कि मुझे जो भी materials आगे अपने consumer को देना है मैं manufacturer से उसकी quotation मंगबाता हूं product description मंगाता हूं product detail मंगाता हूं जब वो सारी information मुझे भेज देता है तो मुझे पता होत और उसका मुझे purchasing price क्या मिलेगा अभी question यह होता है कि manufacturer कहता है कि wholesale में बाल दूगा दो पीस तो भेजूगा नहीं ग्यापारी छोटा हो या बड़ा काम करने का तरीका एक ही होता है सिर्फ mindset छोटा और बड़ा होता है तो वो क्या करता है वो कहता है पचास पीस लोगा तो क लोगा हाजार लोगा तो कितने का पड़ेगा हमेशा जब आप बिना इंवेस्टमेंट के काम करने जायेंग न तो आप बड़े तरीके बिजिनस पर बड़ा तरीका क्या है जितने भी manufacturer है या उसके commission agent है या उसके supplier है या उसके importer है उन सभी से product के बारे में पूरी information मंगाऊ और पूरी information को अच्छे से study करो देखो कि मनलीजी आपने 10 manufacturer से बात किया है तो एक देरा 900 रुपे का एक देरा 800 का एक देरा 700 का एक देरा 600 का तो उनके product में क्या difference है खाली price की बात नहीं है अपने product को जिसमें आप industry लगाना चाहते थे पैसे से उसको बिना पैसे लगाए पूरा study करो और जब आप अच्छे से study कर लें तो उनसे बात करें कि आप ये metal मुझे तो यही सारा काम करते हैं अब आपको find out करना है कौन buyer क्योंकि industry में दोनों चीजों के ज़रूँ आता है supplier की और buyer की नाव वाट यह वाट यह वाट यह वाट यह वाट यह वाट यह वाट आप कहा जाएंगे जिन platform से आपने supplier को ढूंडा है उन्हीं पर free में account खोल कर इंडि आइल फोन में इतना सारे इंशॉट है इतना सारे application है फोंटो है बहुत सारी application है उन पर सारे के सारे creative design करके उसकी पूर information जो आप ले चुकी है जो आपने पैसा खर्च करके नहीं लिए वो सारी information के साथ as a seller अपने account खोले और वा information upload करें और अपने profit margin रखें 5% 10% 15-20% आप आपको पता चल जाएगा कि यह product supplier इतने का दे रहा है और market में product इतने का भी करा है जब आपके बास बहुत सारी जगा पर listing हो जाएगी तो आपको जैसे आपने buyer को supplier को ढूंड कर call किया था ऐसी को आपको भी ढूंड रहा होगा वह आपको जब contact करें तो उसको price list दो उसको price अपनी advance कोन देगा 99% लोग जो small scale business कर रहे हैं वो कभी भी बहुत बड़ी capital नहीं करते लगाते नहीं बार बार वो कहते हैं मेरा तो वैपार ऐसा है हम तो cash पर काम करते हैं जैसी आपका buyer आपको advance दे उसी advance से आप supplier को payment करके material order करो दोनों के time period को समझ लो कि 7 दिन के supply थी तो करते हैं और यह चीज़े जो आपको बता ही जारी इसको note down कर लो यह आपको पैसे देखकर भी सही तरीके से सीखने को नहीं मिलेगी जो अभी मिल रही है तो यह तो एक तरीका हुआ कि अब अब जब आप retail करते हैं तो quantity चोट उटी मिल जाते हैं आपका supplier कहता है मैं तो 1000 प तैयार नहीं जब आपका mindset बात पर तैयार हो जाएगा यह मान लेते हैं पहले ही दिन कि आपके पिताजी ने आपको 50 लाग रुपे दी हैं उस supplier से माल खरीद के भी आपके पास रख दिया है माल आपके go down में रखा हुआ है अब आप क्या करेंगे आप confidence change हो गया अब बेच expert है buyer और supplier के बीच के time, money और supply को management करने में दीरे दीरे आप देखेंगे कि आपके पास leads generate होना चुरू हो जाएंगी और उन leads में से conversion भी आता है अगर 100 leads आपने generate किया है तो on and average अगर 2% का conversion है तो 2 client deal होते है problem क्या है कि हम एक से pitch करते हैं दो से pitch करते हैं तीन से pitch करते हैं दसमें तक पहुंचते हैं पहुंचते हिम्मत अरदाते है business का 100 days policy एक rule है और 100 clients एक policy rule है वो क्या है कि 100 दिन तक मैं लगातार काम करूँ है चाहे result मिले या ना मिले body transformation में क्या होता है बंदा एक दिन जिम गया exercise की घर पे आया शीशे में देखा कुछ भी नहीं दूसरे दिन फिर exercise की घर पे गया शीशे में देखा कुछ भी नहीं दसमें दिन भी zero लेकिन जब करते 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 10 दिन की photo भी मैच करेंगे तो आपको internally खुद तो feel हो रहा है photo में भी difference आएगा और 90 दिन होते होते 100 दिन होते होते आपकी age transform हो चुकी होगी आपकी body transform हो चुकी होगी जब लगातार आप as a seller अपने बायर से बात करेंगे तो वो 10 सवाल पूछेगा तो हर बार आपको 10 सवालों के नए जवाब मिलेंगे जो अगल आपके पास आगई पैसे advance आपके पास आगया खरीदार ने पैसा दे दिया अब तो और असान है वही पिताजी ने जो 50 लग का stock खरिद के दिया था पिताजी किसको मान लो उसका बाल उसी के पास रखा है पर मैं पैसे दूगा माल लूगा उससे material और आगे supply करो import export के business में जितने भी merchant exporter है वो कोई stock नहीं करते Amazon जैसी company कोई stock नहीं करती आप खरीद रहे हैं उनके photo उनकी footage उनकी information के back portal पर है और उसके माधियम से बेच रहे हैं कुछ लोग सोचते मैं आपना खुद का e-commerce platform बना लूँ देखो internet एक अथा समुद्र है और इस अथा समुद्र में आ आप अथा समुद्र के पानी की एक बूंद के भी दस हजार में हिस्चे के बराबर नहीं है internet पर इतना अथा समुद्र के बराबर internet है तो ज़रूरी नहीं कि आप पहले खुद का पैसा लागए e-commerce platform generate करें आज दुनिया के बड़े बड़े जहाज बने बनाए तयार पड़ हर इंडस्ट्री का अलग पोटल है वो बड़े बड़े डिजिटल जहाज है तो आप भी डिजिटल माल उन पर लाद दो मतलब उनकी images उनका content उनकी information उनके price list तो digital से आपको actual order आएगा और जब वो actual order आए तो फीड करो अपने supplier से business में वही व्यक्ति कामियाब है जो अपने buyer और supplier के बीच का relation maintain कर ले ना तो आपकी commitment फेलो ना आपकी transaction फेलो और ना आपका delivery time फेलो तो आप एक successful business owner बनेंगे जब आपकी पहली deal हो जाए ना पहली deal हो सकता है कि आपको करने में सोड़ी दिक्कत आए मैंने सर जब franchisee business शुरू किया था 64 meeting मेरी reject हुई थी 65th meeting जो थी मे हो जाए यह एक नियम है जब तक आपका lead 100 है उन 100 में से 100 लोगों से बात ना हो जाए 100 लोगों से prices तक ना पहुंच जाए एक दिन ऐसा आएगा 100 होने से पहले ही कहते हैं कि चाभी चाभी के गुच्छे में अगर चाभी है तो ज़रूरी नहीं कि आपके हाथ पहली चाभी लगे दूसरे लगे उसकतर लास्ट चाभी आपके अपास में हो तो मेरे चाभी के गुच्छे में 100 हैं मैं 100 के digit को हमेशा और बायर बढ़ा है कई बार क्या होता है कि आप जब small scale business शुरू करने बिना investment के तो आप एक पार दर्शिता भी रख सकते हैं कि you are a commission agent मतलब आपके पास बायर है आप अपने supplier से बात करो कि भी जो डील है वो डारेक्ट में आपको जता हूं sales का जो वॉल्यूम को उसके पास GST नंबर है उसके पास firm है उसके पास टॉक याड है उसके पास material है तो आप अपनी लीड को divert कर सकते हैं towards supplier और supplier से बात कर सकते हैं कि भी sales volume का मेरा selling price आपका buying price जो मुझे लगेगा या आपके selling price पर मैं 10% incentive charge करूंगा आज maximum industry में 10% का commission है चाहे वो medical industry हो चाहे वो FMCG industry हो 10% का commission on trade होता है और इसको justified commission भी बोलते हैं तो बिना पैसे के आप lead generate करके वो lead अपने supplier को share करके उस supplier को conversion में लाके 10% incentive गरूप में कमा सकते हैं आप यहाँ पर ना आपका firm number लगा ना जीस्टी ना आपका stockyard ना आपका backward ना आपका background कुछ भी ज़रूत नहीं पड़ी तो ये भी एक पर चड़ जाओ क्या वो सारी information amazon flipkart या me show या इस तरह की जो apps हैं उनके थुरू करो या B2B lead generate करो सिधा इंडिया माट ट्रीड इंडिया एक्सपोर्टर इंडिया अली बाबा और Google my business इन चार-पांच platform के जरी आप काम करते हैं तो आपके पास business की लीडी कर्षा होंगी चाहें आप एजा sales commission काम करो agent काम करो चाहें आप buy and sell करो वैसे मैं हमेशा कहता हूं कि sell and buy करो सुनने में थोड़ा जीव लग है कि पहले बेचो बाद में खरिदना चुरू करो हम जितने भी businesses में make to order करते हैं पहले बेचते हैं जैसे हम modular kitchen बनाते हैं तो यह थोड़ी कि मेरा kitchen बना हुआ रखा आप पैसे देंगे तो मैं आपको माल दूँगा आप मुझे पैसे देंगे तो मैं में material बनाऊँगा आपको वो लोग भी मिलेंगे जो आपके ऊपर ट्रस्ट करके आपके बायर के थुरू आपके supplier के थुरू आपके बायर माल खरिदने के लिए तयार हो जाएंगे या कुछ लोग ऐसे भी ट्रस्ट करेंगे कि ठीक है आपको payment करता हूं सेंपल भेज दो पहले मुझे कोई आपकी company और industry नहीं चाहिए मैं आपको 10,000 रुपे transfer करता हूं आप मुझे सेंपल भेजो 10,000 का आपने order ले लिया ना एक बार जैसे 10,000 का लिया वैसे 1,000,000 का मिलेगा वैसे 10,000,000 का और वैसी करोडों का भी जरूरत है केवल will power strong करने की yes I can do this business